Hello everyone, welcome to all in one mix. मैं खुशी और आज आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ class 9 Hindi kritika ch 3 reedh ki haddi के question answer को। सो फ्रेंड, इस चैप्टर में ना हमें हमारे समाज में लोगों का क्या नज़रिया है, उनकी सोच कैसी है, उन सभी के बारे में देखेंगे। इस चैप्टर में हमें पता लगेगा कि अभी भी हमारी जो ग्रामीण संस्कृति है वहाँ पर या फिर हमारे पुराने समाज में लोग लड़कियों की शिक्षा को लेकर क्या सोचते थे, उनके विचार क्या थे। तो ये चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एंड फ्रेंड, यहाँ पर देखो ना, आपकी जो बुक है हाफ ईयरली एग्जाम में ना, इस बुक से मेनली, अ, थ्री क्वेश्चंस आ सकते हैं, थ्री टू फोर क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन जो होगा वो हमारा फाइव मार्क्स का होगा। सो इसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं, short answer type question two three marks के नहीं आते हैं। सो यहाँ पे आपको लॉन्ग आंसर मिलेंगे और यहाँ पर जो क्वेश्चन होते हैं ना, वो एक क्वेश्चन में ही टू थ्री, अ, क्वेश्चन एक साथ पूछे जाते हैं, इसी वजह से आपके जो आंसर हैं वो लॉन्ग हो जाते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखो, रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद बात बात पर एक हमारा जमाना था कहकर अपने समय की तुलना वर्तमान समय से करते हैं। इस प्रकार की तुलना करना कहाँ तक तर्कसंगत है? तो यहाँ पर देखिए, आज भी हमारे घर में हमारे दादा दादी कहते हैं एक हमारा ज़माना था कि हम लोग, अ, बाहर खेलते थे, लेकिन आज के इस जनरेशन में जो लोग हैं वो बच्चे वीडियो गेम वगैरह खेलते हैं। तो वैसे ही जो रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद हैं वो भी अपने ज़माने की बात कहकर संबोधित कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें ये, अ, इस प्रकार की जो तुलना कर रहे हैं, क्या ये तर्कसंगत है कि नहीं, तो हमें उनके विचारों को देखना है, अपने विचारों को। यहाँ पर अपने विचारों को प्रस्तुत करेंगे। तो यहाँ पर आंसर देखो, रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद दोनों पुराने ज़माने के बुजुर्ग हैं। दोनों को वर्तमान ज़माने की तुलना में अपना ज़माना याद आता है। जैसे कि हमें भी याद आता है कि हमारा स्कूल था, हम ये मस्ती करते थे, वो मस्ती करते थे, लेकिन आज के बच्चे जो हैं लगातार वो कंटिन्यू स्टडी करने स्कूल जाते हैं। वो यादें जो है ना वो स्वाभाविक हैं, इन यादों के लिए इतने प्रयत्न नहीं करना पड़ता, ये अपने आप मन में आती हैं। परंतु इन तुलनाओं को दूसरों के सामने प्रकट करके उनसे नीचा दिखाना गलत है। तो हमें यहाँ पर देखो, हम अपने एक्सपीरियंस को किसी के साथ शेयर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम किसी को नीचा नहीं दिखा सकते, लेकिन ये लोग नीचा दिखा रहे हैं। यह तर्कसंगत नहीं है। ऐसा करने से बुजुर्ग लोग अपने हाथों में एक ऐसा हथियार ले लेते हैं जिसकी काट वर्तमान पीढ़ी के पास नहीं होती। यूँ भी हर ज़माने की अपनी स्थितियाँ होती हैं, ज़माना जो है वो बदलता रहता है, उसमें कुछ कमियों के साथ कुछ सुधार भी आते हैं, परंतु बुज़ुर्ग लोग प्रायः अपने पक्ष में एक तरफा अनुभव सुनते हैं जो कि तर्कसंगत नहीं है या मनोरंजन के लिए तो ठीक है, किंतु इसका कोई महत्व नहीं है। मतलब देखो, हम सब अगर किसी अपने ज़माने के बारे में सोच रहे हैं और सामने वाले को बता रहे हैं तो मनोरंजन के लिए तो वो ठीक है, लेकिन उससे हम किसी और को नीचा दिखाएं तो वो बिल्कुल भी सही नहीं है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, रामस्वरूप की अपनी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवाना और विवाह के लिए छिपाना या विरोधाभास उनकी किस व्यवस्था को उजागर करता है। तो यहाँ पर देखो, जो रामस्वरूप है वो अपनी बेटी को पढ़ा रहा है और विवाह के लिए छिपा रहा है, मतलब कि वो अभी उनकी शादी नहीं करना चाहता है। तो यहाँ पे देखो विरोधाभास है, कंट्रास्ट है, ठीक है। तो हमें कंपेरिजन करके बताना है कि उसकी कौन सी व्यवस्था रही होगी और वो क्या उजागर करती है। यहाँ पर आंसर देखो, रामस्वरूप लड़कियों को उच्च शिक्षा दिलाने के पक्षधर हैं। मतलब रामस्वरूप चाहते हैं कि वो अपनी बेटी को या किसी की भी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवाएं, लड़की जहाँ तक पढ़ना चाहती है उसको शिक्षा दिलवाएं। उसने उमा को कॉलेज की शिक्षा दिलवाकर बीए पास करवाया। इसके अलावा उमा को संगीत, कला आदि का भी ज्ञान है। रामस्वरूप चाहते हैं कि उमा की शादी अच्छे परिवार में हो। संयोग से परिवार तो उच्च शिक्षित मिला, किंतु जो उनकी सोच है ना वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। लड़के का पिता स्वयं लड़का दोनों ही चाहते हैं कि उन्हें दसवीं पास लड़की ही चाहिए। तो यहाँ पर देखो अभी भी गांव में ये होता है कि ना कि लड़कियों को नॉर्मली ग्रेजुएशन पास करवाने के बाद वो बहुत उनकी शादी कर देते हैं, तो उन्हें उच्च शिक्षा नहीं दिलवाते हैं। या फिर जो लड़के वाले होते हैं वो कहते हैं कि हमें जो लड़की है वो ट्वेल्थ पास चाहिए या फिर हमें ग्रेजुएशन पास चाहिए। तो ये भी देखिए यहाँ एक ज़माना है। एक लड़की का पिता होने के कारण लड़के वालों की इच्छा को ध्यान में रखकर कर्तव्य और वक्तव्य में विरोधाभास रखते हैं। ऐसी परिस्थिति एक विवाह योग्य पुत्री के पिता की व्यवस्था को उजागर करता है। तो यहाँ पर देखो अगर उन्हें दसवीं पास लड़की चाहिए तो उस लड़की से वो विवाह नहीं करेंगे। वो जो लड़की है वो विवाह योग्य हो चुकी है और जब ऐसे बोलते हैं तो यहाँ पर जो एक विवाह योग्य पुत्री का पिता होता है ना वो उसकी व्यवस्था को उजागर करता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, अपने बेटे का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा को जिस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा कर रहे हैं वह उचित क्यों नहीं है। तो यहाँ पर देखो जो आ, उमा के पापा हैं वो चाहते हैं कि हमारी लड़की का जो रिश्ता है वो तय हो जाए, तो इसलिए वो किस प्रकार का व्यवहार की अपेक्षा कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो तो आंसर है, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से जिस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा कर रहे हैं सरासर गलत है। एक तो वे अपनी पढ़ी लिखी लड़की को कम पढ़ा लिखा साबित कर रहे हैं और उसे सुंदरता और बढ़ाने के लिए नकली प्रसाधन सामग्री का उपयोग करने के लिए कहते हैं, जो कि अनुचित है। मतलब देखो जब कोई लड़की अच्छे से पढ़ी लिखी होती है तो वो अपने घर परिवार की स्थिति को समझती है, वो दहेज का विरोध करती है। तो यहाँ पर उसके पिता चाहते हैं कि वो ऐसा कुछ भी ना करे और बहुत सारा मेकअप वगैरह यूज़ करे और भी सुंदर लगे, और जिससे अगर वो विरोध नहीं करेगी इसका मतलब है कि लड़की बहुत सीधी सादी है और कम पढ़ी लिखी है।
साथ ही वे ये भी चाहते हैं कि उमा वैसे ही आचरण करे जैसे लड़के वाले चाहते हैं, मतलब लड़का जो जो चाहता है सेम वैसे ही उमा वहाँ पर ऐसे ही करे, एक्टिंग करे। परंतु वे या भूल परंतु वे यह क्यों भूल जाते हैं कि जिस प्रकार लड़के की अपेक्षाएं होती हैं ठीक उसी प्रकार लड़की की पसंद नापसंद का भी ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि आज समाज में लड़का तथा लड़की को समान दर्जा प्राप्त है। तो यहाँ पर देखो भाई, विवाह करना है लड़के को, देखो विवाह लड़के को करना है, लेकिन लड़की की भी तो शादी हो रही है, उसकी भी तो ज़िंदगी है ना, उसे भी अपनी नापसंद पसंद का ख्याल रखना चाहिए। माँ बाप का क्या है, विवाह होने के बाद थोड़े समय बाद उनकी तो डेथ हो जाएगी, पूरी ज़िंदगी बितानी उस लड़की को है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें अपनी पसंद नापसंद को सोच समझ कर अच्छे से विचार करके अपने पेरेंट्स को बताना चाहिए, क्योंकि आजकल की दुनिया में जो लड़का और लड़की है वो सभी इक्वल हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, गोपाल प्रसाद विवाह को बिजनेस मानते हैं और रामस्वरूप अपनी बेटी को उच्च शिक्षा छिपाते हैं। क्या आप मानते हैं कि दोनों ही एक समान रूप से अपराधी हैं? हमें अपने विचार लिखना है। तो यहाँ पर देखो, जो गोपाल प्रसाद हैं वो वकील हैं, वे चालाक किस्म के इंसान हैं। फ्रेंड यहाँ पर इंसान गलत लिखा हुआ है, आप सही कर लीजिएगा। वे मानवीय रिश्तों से अधिक महत्व पैसों को देते हैं। शादी जैसे पवित्र संस्कार को भी वे बिजनेस का तराजू में तौलते हैं। बिजनेस शब्द से उनकी इस मानसिकता का पता चल जाता है। तो यहाँ पर ये जो गोपाल प्रसाद है वो बहुत लालची किस्म का व्यक्ति है और यहाँ पर जो राम स्वरूप हैं वे चाहते हैं कि उसकी बेटी का रिश्ता गोपाल प्रसाद के लड़के शंकर से हो जाए, जो मेडिकल की पढ़ाई कर रहा है। परंतु समस्या यह है कि गोपाल प्रसाद और उनका बेटा दोनों ही चाहते हैं कि लड़की अधिक से अधिक दसवीं पास होनी चाहिए। इस कारण रामस्वरूप अपने बेटे की जो उच्च शिक्षा है वो छिपाना वो छिपाता है और झूठ बोलता है। यह मेरा मानना है कि दोनों समान रूप से अपराधी हैं, पर गोपाल प्रसाद का यह अपराध उसकी घटिया सोच तथा रूढ़िवादी सोच का परिणाम है, जबकि जो यहाँ पर रामस्वरूप का जो ये अपराध है ना वो व्यवस्था का परिणाम है, मतलब वो ऐसा ना चाहते हुए भी ऐसा कर रहा है क्योंकि एक वो एक लड़की का बाप है इस वजह से। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं? उमा इस कथन के माध्यम से शंकर की किन कमियों की ओर संकेत करना चाहती है? यहाँ पर जो उमा है, जो लड़की है रामस्वरूप की, वो बोलती है कि आपके बेटे की जो रीढ़ की हड्डी है वो है कि नहीं। तो यहाँ पर देखो जो उमा है यहाँ पर शंकर की तरफ संकेत करते हुए कहती है, तो शंकर बिना रीढ़ की हड्डी के हैं, अर्थात उसका कोई भी व्यक्तित्व नहीं है, वह व्यक्तित्वहीन है, उसका कोई निजी मत, स्थान या महत्व नहीं है, वह अपने पिता के इशारों पर ही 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 करने वाला बेचारा जीव है। उसे जैसा कहा जाता है वह वैसा ही करता है, क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है कि जो उसका पिता बोलेगा वही वो करेगा, वो बस हाँ में हाँ मिला रहा है, उसके पास कोई तर्क नहीं है, कोई विचार नहीं है, उसे कैसी पत्नी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है।
वह पिता की उचित अनुचित सभी बातों पर हाँ हाँ करता रहता है। ऐसा पति पति होने योग्य नहीं है। दूसरा देखो, शंकर लड़कियों के पीछे लग लग कर अपनी रीढ़ की हड्डी तुड़वा बैठा है। उसका सरेआम अपमान हो चुका है, अतः वह अपमानित, लंपट और दुष्चरित व्यक्ति है। तो उसका चरित्र बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, वो काफ़ी लड़कियों के पीछे भी पड़ चुका है और उसकी बहुत बेइज्जती हो रखी है। उसका शरीर कमज़ोर है, उससे सीधा तनकर बैठा भी नहीं जाता, इसलिए वह विवाह के योग्य नहीं है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए फ्रेंड, शंकर जैसे लड़के या उमा जैसी लड़की समाज को कैसे व्यक्तित्व की ज़रूरत है, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो आज के समाज में हमें शंकर जैसी लड़की की ज़रूरत है या उमा जैसी लड़कियों की? तो आप अपने आंसर को बताइएगा कमेंट सेक्शन में, आपको कौन सा सही लगता है। तो भाई साहब हमें यहाँ पर उमा थोड़ा ठीक लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, समाज में आज उमा जैसे व्यक्तित्व, स्पष्टवादिनी तथा उच्च चरित्र वाली लड़की की ही आवश्यकता है। ऐसी लड़कियाँ गो, ही गोपाल प्रसाद जैसे दोहरी मानसिकता रखने वाले लालची और ढोंगी लोगों को सबक सिखा सकती हैं। ऐसी लड़कियों से ही समाज और देश प्रगति कर पाएगा। और क्या सही बात है, अगर हमारी लड़कियाँ बहुत सीधी होंगी, वो अपने उनके उनके साथ जो भी अत्याचार किया जा रहा है दहेज को लेकर, उन सभी के खिलाफ अगर वो आवाज़ नहीं उठाएंगी तो ये गलत है। और फिर यहाँ पर देखो, लड़कियाँ हैं वो किसी का, किसी की पुत्री हैं, उनका कन्यादान किया जा रहा है, हमें दहेज नहीं लेना चाहिए, वो कोई वस्तु नहीं है कि हम उन्हें खरीदें दहेज के माध्यम से, ठीक है। तो यहाँ पर जो उमा है वो आत्मविश्वास से एकदम भरी है, वो निडर है। इसके विपरीत शंकर जैसे लड़के समाज के लिए निरुपयोगी हैं। शंकर जैसे व्यक्ति समाज को कोई दिशा प्रदान नहीं कर सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, reed ki haddi शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर देखो, जो reed ki haddi है वो एक एकांकी का शीर्षक सार्थक, सफल और व्यंग्यात्मक है, ठीक है। तो इस नाटक में मूल समस्या यह है कि जो वर का, जो वर है मतलब जो शंकर है, जो शादी करने आया दूल्हा है, वो व्यक्तित्वहीन है। जो यहाँ पे शंकर है वो समझदार और व्यक्तित्व संपन्न युवक होता तो गोपाल प्रसाद की इतनी हिम्मत ना होती कि वो दो सुशिक्षित वयस्कों के बीच में बैठकर अपनी फूहड़ वाली बातें और अशिक्षा का प्रोत्साहन करता, और ना ही वो कम पढ़ी लिखी वाली दसवीं पास बहू की मांग करता। तो ठीक है, तो यहाँ पर हमें इस कहानी से यही पता चलता है। और फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कथा वस्तु के आधार पर आप किसी एकांकी का मुख्य पात्र मानते हो और क्यों? तो यहाँ पर देखिए, इस कहानी में बहुत सारे पात्र हैं, परंतु इस, इसमें जो सबसे सशक्त पात्र बनकर उभरता है ना वो उमा ही है, क्योंकि उमा जो है वो अब बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास से भरी पढ़ी लिखी एक सुसज्जित चरित्रवान कन्या है, ठीक है। तो हमें बहुत कुछ सोचने के लिए मजबूर करती है। उसकी उपस्थिति नारी समाज को एक नई सोच और दिशा प्रदान करती है, जिससे हमारे देश का विकास हो सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, एकांकी के आधार पर रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद की चारित्रिक विशेषताएं बताइए। तो यहाँ पर रामस्वरूप जो कि उमा का पिता है, वो स्वतंत्रता प्रिय व्यक्ति है, वो अपनी पुत्री को शिक्षा देता है, वो औरतों की शिक्षा के लिए पक्षपाती है और उसने अपनी पुत्री को अपने पुत्र की तरह ही पाला है। वो अपनी पुत्री से बहुत प्रेम करता है, लेकिन इसलिए उसने भविष्य की चिंता उसे सताती रहती है। इसी कारणवश उसने अपनी पुत्री की शिक्षा भी लड़के वालों के आगे छिपा रखी। उसने अपनी बेटी के हित के लिए ही उसकी शिक्षा को छिपाया है, जिससे उस उसकी पुत्री का विवाह उस घर में हो जाए जिससे उसकी बेटी ठाट बाट से बनकर रह सके, क्योंकि वो काफ़ी अमीर लोग हैं। यहाँ पे जो राम स्वरूप है वो समझदार व्यक्ति है, वो गोपाल प्रसाद की गलत बातों का जवाब भी समझता समझदारी पूर्वक देता है। लेकिन जो यहाँ पे गोपाल प्रसाद है वो बहुत रौबदार और चालाक किस्म का व्यक्ति है। वकालत के कारण उसको अपने आप पर बहुत ज़्यादा अभिमान है और वो एक हंसमुख प्रवृत्ति का व्यक्ति है। बात बात पर वो मजाक करता है और इसलिए अपने बीमार व चरित्रहीन बेटे के लिए एक कम पढ़ी लिखी लड़की चाहता है, ताकि उसके सम्मुख कोई आवाज़ ना उठा सके, क्योंकि अगर लड़की पढ़ी लिखी होगी तो उसके वो अत्याचार नहीं सह पाएगी, ठीक है, कुछ भी गलत हो रहा है तो। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन देखो, इस एकांकी का क्या उद्देश्य है? तो इस एकांकी का, इस कहानी का उद्देश्य क्या है वो देखो। तो इसके आधार पर हमें यह पता चलता है कि जो स्त्री और पुरुष हैं वो समानता के पक्षधर हैं। लड़कियों के विवाह में आने वाली समस्याओं को समाज के सामने लाना, ठीक है, कि क्योंकि लड़कियों के विवाह क्यों टूट जाता है, क्योंकि दहेज के कारण, उनकी शिक्षा के कारण। यहाँ पर बेटियों के विवाह के समय माता पिता की परेशानियों को उजागर करना कि जब किसी बेटी का विवाह हो रहा है तो उसके माता पिता के ऊपर कितनी समस्याएं होती हैं, और स्त्री शिक्षा के प्रति दोहरी मानसिकता रखने वालों को बेनकाब करना, जैसे कि शंकर और गोपाल प्रसाद हैं। और स्त्री को भी अपने विचार व्यक्त करने की आज़ादी देना, जैसे कि उमा के पिता ने उसे दी है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, समाज में महिलाओं की उचित गरिमा दिलाने हेतु आप कौन-कौन से प्रयोग कर सकते हो? तो यहाँ पर देखो हम निम्नलिखित प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम स्त्री शिक्षा को योगदान कर सकते हैं, उनको बढ़ावा दे सकते हैं, ठीक है। और अपने समय में जो महान और विदुषी स्त्रियां हैं उनका उदाहरण समाज में प्रस्तुत कर सकते हैं, जिससे और भी लोग जो है उस बात से जागृत हों और उनका मान सम्मान कर सकते हैं। लड़का लड़की में समान अधिकार के लिए आवाज़ उठा सकते हैं और हमें महिलाओं को हीन दृष्टि से नहीं देखना चाहिए, महिलाओं का भी उचित सम्मान करना चाहिए। महिलाएं जिस क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहती हैं हमें उनका साथ देना चाहिए, उनके मनोबल को बढ़ाना चाहिए, ठीक है। सो फ्रेंड ये हमारे question answer हैं। I hope आपको अच्छा लगेगा और वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और question answer के वीडियो भी अपलोड हैं, आप देख सकते हो। मैंने हाफ ईयरली के क्वेश्चन पेपर भी अपलोड कर रखे हैं class 9th और टेंथ के, हिंदी, इंग्लिश, साइंस, एस एस टी सभी के अपलोड हैं, तो आप जाके उनको देख सकते हो, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करिए। मिलते हैं इस वीडियो में, टिल then bye, Radhe Radhe.